बच्चों, स्वागत है आपका फिर से एक बार हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो देखिए, आज हम डिटेल में बात करेंगे जो कि TERNA MEDICAL COLLEGE है, तो उसका फीस स्ट्रक्चर एकेडमिक ईयर 2023 का MBBS फर्स्ट ईयर कोर्स के लिए क्या है। साथ ही साथ आपको सेकंड ईयर, थर्ड ईयर यानी कि आगे चल के फर्स्ट ईयर के बाद भी हर साल आपको कौन सा फीस देना पड़ता है कॉलेज के अंदर। उसी के साथ साथ आपसे यहाँ पर डिपॉजिट कितना लिया जाएगा, डिपॉजिट आपको रिफंड कब मिलेगा, अदर फीस कितना है, हॉस्टल का फीस कितना है, मेस का फीस कितना है, तो पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे। साथ ही साथ मैनेजमेंट का फीस कितना है, आपको डिमांड ड्राफ्ट किस नाम से बनाना है, तो पूरा वीडियो देखिए, आपका हर एक डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। अगर आपको अदर कॉलेज के भी फीस स्ट्रक्चर चाहिए MAHARASHTRA STATE के MBBS सेमी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट कॉलेज के, तो आप प्लेलिस्ट के अंदर जाइए, वहाँ पर चेकआउट कीजिए, आपको पूरे जितने भी अपडेट हो चुके हैं 2023-24 के लिए, तो पूरे कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर वहाँ पर मिल जाएगा। तो देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे कि आपसे यहाँ पर एक प्रोसेसिंग फीस लिया जाएगा जो कि आपका एडमिशन फीस होता है। अगर आपको सीट अलॉटमेंट हो जाता है तो आपको यहाँ पर एक एडमिशन फॉर्म दिया जाता है, तो फॉर्म का फीस होता है एनआरआई कोटा के थ्रू अगर आप अप्लाई करते हैं, एनआरआई कोटा ही मैनेजमेंट का कोटा होता है, तो आपके यहाँ पर लगभग one thousand five hundred rupees pay करना पड़ेगा। वही फीस लगभग सेम होता है हर कैटेगरी के बच्चे के लिए। अगर आपको 85% स्टेट कोटा के थ्रू सीट मिल जाता है तो लगभग आपको one thousand five hundred rupees pay करना पड़ेगा, चाहे आप एससी में आओ, एसटी में आओ, वीजे हो, ओपन कैटेगरी हो, सभी बच्चों के लिए यहाँ पर लगभग सेम फीस होता है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ट्यूशन फीस देना पड़ेगा जो कि लगभग एनआरआई कोटा के लिए अगर बात करें तो thirty six lakh thirty six thousand three hundred sixty five rupees आपको पे करना पड़ेगा, और ये पर ईयर यानी कि एक साल का फीस है, इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखिए। उसके बाद ओपन कैटेगरी की बात करें तो आपके यहाँ पर लगभग seven lakh twenty seven thousand two hundred seventy three rupees आपको पे करना पड़ेगा ओपन कैटेगरी के बच्चों के लिए। उसके बाद अगर बात करें ई डब्ल्यू एस या फिर ई बी सी, इसके अंदर आपको फिफ्टीन परसेंट जो सॉरी फिफ्टी परसेंट फीस के अंदर सूट मिल जाता है, तो आपके यहाँ पर लगभग three lakh sixty three thousand six hundred thirty six rupees आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा अगर आप ई डब्ल्यू एस या फिर ई बी सी कोटा के थ्रू यहाँ पर अप्लाई करते हो या फिर वो डॉक्यूमेंट आपके पास अवेलेबल है तो। अगर बात करें ओ बी सी कैटेगरी की तो आपको यहाँ पर लगभग three lakh sixty three thousand six hundred thirty six rupees आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। सेम आपको यहाँ पर भी फिफ्टी परसेंट जो है फीस के अंदर सूट मिल जाएगा अगर आप ओ बी सी कैटेगरी के अंदर आते हो, आपके पास नॉन क्रिमिनल डॉक्यूमेंट अवेलेबल होगा तो। वही बात करें V J, N T and S B C category, तो यहाँ पर आपको कोई भी ट्यूशन फीस पे करने की ज़रूरत नहीं होगी। एन टी के अंदर N T B, N T C and N T D तीनों कैटेगरी यहाँ पर इंक्लूड हो जाएगी, तो इनको कोई भी ट्यूशन फीस पे करना नहीं होता है किसी भी कॉलेज के अंदर। वो कॉलेज अगर सेमी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट कॉलेज है, 85% स्टेट कोटा के थ्रू वहाँ पर एडमिशन हो जाता है। तो वेदांता मेडिकल कॉलेज पालघर है, वहाँ पर किसी भी कैटेगरी के बच्चे को कोई भी कैटेगरी का बेनिफिट नहीं मिलता है, इस बात का थोड़ा आप ध्यान रख सकते हो। अगर बात करें एस सी एस टी तो इनको भी यहाँ पर कोई ट्यूशन फीस पे नहीं करना है आपको। अ, अगर उसके बाद, अ, बात करें डेवलपमेंट फीस, तो देखिए डेवलपमेंट फीस यहाँ पर, अ, एन आर आई कोटा के थ्रू लगभग three lakh sixty three thousand six hundred thirty five rupees आपको पे करना पड़ेगा, जो कि एन आर आई कोटा या फिर आई क्यू कोटा का आपको डेवलपमेंट फीस नजर आ जाएगा। वही ओपन कैटेगरी की बात करें तो seventy two thousand Seven hundred twenty seven rupees open category के बच्चों को डेवलपमेंट फीस आपको पे करना पड़ेगा। अगर आप ई डब्ल्यू एस या फिर ई बी सी कोटा के अंदर आते हो तो आपके यहाँ पर लगभग फिफ्टी परसेंट यहाँ पर भी ऑफ मिल जाता है डेवलपमेंट फीस के भी अंदर। कई कॉलेज जो है देते नहीं है, तो कॉलेज का फीस स्ट्रक्चर आप एक बार चेकआउट कीजिए, आपका डाउट वहाँ पर सॉल्व हो जाएगा। तो आपके यहाँ पर thirty six thousand three hundred sixty four rupees आपको डेवलपमेंट फीस देना पड़ेगा E W S and A B C बच्चों के लिए। अगर आप ओ बी सी या फिर V J N T, N T B हुआ, एन टी सी हुआ, एन टी डी यानी एस बी सी कैटेगरी के अंदर आते हो तो आपको पूरा डेवलपमेंट फीस देना पड़ता है, जो कि seventy two thousand seven hundred twenty seven rupees आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। एस सी एस टी के बच्चों को कोई भी डेवलपमेंट फीस देने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर बात करें टोटल फीस, अगर आपको सीट अलॉटमेंट हो जाता है राउंड टू में और आप कॉलेज को सिर्फ ज्वाइन करके बेटरमेंट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, फिर आपको सेकंड ईयर थर्ड ईयर में जो फीस पे करना होता है उस फीस की बात करें तो आपके यहाँ पर लगभग per year N R I quota के थ्रू फोर्टी लाख के आसपास आपको पे करना होता है। आप इसे एक बार चेकआउट कर सकते हो स्क्रीन के ऊपर। वही बात करें ओपन कैटेगरी, तो ओपन कैटेगरी के अंदर आपको eight lakh one thousand five hundred rupees आपको फीस पे करना पड़ेगा ओपन कैटेगरी के बच्चों को, जो कि ट्यूशन एंड डेवलपमेंट फीस आपका टोटल है, जो कि आपका प्रोसेसिंग फीस होता है तो आपको कैश के अंदर देना पड़ता है, तो उसका डीडी बनाने की आपको कोई भी जरूरत नहीं होती है। E W S E B C की बात करें तो four lakh one thousand five hundred rupees आपको पे करना पड़ेगा। ओ बी सी के बच्चों के लिए यहाँ पर four lakh thirty seven thousand eight hundred sixty three rupees आपको पे करना पड़ता। उसके बाद V J N T S B C category की बात करें तो यहाँ पर seventy four thousand two hundred twenty seven rupees आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। एस सी एस टी के जो बच्चे हैं उनको यहाँ पर सिर्फ प्रोसेसिंग फीस देना पड़ता है वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़। बात करें कि आपको जो डिमांड ड्राफ्ट बनाना है तो पहला जो डिमांड ड्राफ्ट बनाना है ए ग्रुप का, तो आपको बनाना है कि डीन TERNA MEDICAL COLLEGE, इस नाम से आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना पड़ेगा। आप यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। उसके बाद यहाँ पर कुछ अदर फीस आपसे कंडक्ट किया जाएगा, जैसे कि एक लाइब्रेरी डिपॉजिट लिया जाएगा, जो कि आपको यहाँ पर रिफंडेबल मेंशन किया है, तो आपको रिफंड हो जाएगा जब आपकी डिग्री कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पर लगभग फोर्टी थाउजेंड जो है लाइब्रेरी डिपॉजिट लिया जाएगा और हर कैटेगरी के बच्चों को ये देना कंपलसरी होता है, इस बात का आप ध्यान रख सकते हो। देखिए उसके बाद एक लेबोरेटरी डिपॉजिट लिया जाएगा आपसे, लेबोरेटरी डिपॉजिट होता है वो भी आपको रिफंड हो जाएगा। और जितने भी डिपॉजिट आपसे कंडक्ट किया जाएगा, चाहे वो हॉस्टल का हो, मेस का हो या फिर किसी लैब का हो, लाइब्रेरी का हो, तो आपको रिफंड मिल जाएगा। तो फोर्टी थाउजेंड ये भी डिपॉजिट आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। उसके बाद एक ग्रुप इंश्योरेंस का फीस आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा थ्री थाउजेंड रुपीज़, और हर कैटेगरी के बच्चों को फीस पे करना कंपलसरी होता है। देखिए उसके बाद आपको एक journals, apron, ID card and जो अदर फीस है ना, वो पूरा फीस मिलाकर आपसे यहाँ पर ट्वेल्व थाउजेंड रुपये लिया जाएगा और हर बच्चे को ये पे करना कंपलसरी होता है। अ, मतलब हर कैटेगरी के बच्चों को पूरा फीस पे करना होता है, यहाँ पर आपको कोई भी कैटेगरी का बेनिफिट नहीं मिलेगा। उसके बाद देखिए एक मनी डिपॉजिट लिया जाता है आपसे, जो कि आपको रिफंड हो जाएगा लगभग one lakh twenty five thousand यहाँ पर आपसे मनी डिपॉजिट लिया जाता है, हर कैटेगरी के बच्चों को डिपॉजिट देना पड़ता है कॉलेज के अंदर। अ, उसके बाद देखिए यहाँ पर एक जिमखाना फीस लिया जाता है ट्वेंटी थाउजेंड और ये भी आपसे एक टाइम लिया जाएगा। अ, हर कैटेगरी के बच्चों को देना कंपलसरी होता है। अगर बात करें यहाँ पर अदर फीस जो है, अ, तो वो कितनी है टोटल, तो देखिए, जो अगर आप एनआरआई कोटा के थ्रू एडमिशन करते हो तो आपको यहाँ पर टू लाख फोर्टी थाउजेंड देना पड़ेगा। वही आप हर कैटेगरी के अंदर Maharashtra State में एडमिशन करना चाहते हो 85% कोटा के थ्रू, तो भी आपको यहाँ पर टू लाख फोर्टी थाउजेंड जो है हर कैटेगरी के बच्चों को जो अदर फीस है वो यहाँ पर पे करना पड़ेगा। इसके अंदर आपको कोई भी कैटेगरी का बेनिफिट नहीं मिलता है, इस बात का आप ध्यान रखिए। और उसका डिमांड ड्राफ्ट आपको डीन TERNA MEDICAL COLLEGE इस नाम से बनाना है, यहाँ पर इतना ही मेंशन किया है तो इसी नाम से आपको यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट जो है बनाना पड़ेगा। लेकिन आप एक बार कॉलेज को कॉन्टैक्ट करके भी पूछ सकते हो कि सर हमें डिमांड ड्राफ्ट कितना बनाना है, या फिर जो कैश है अपने अकाउंट पर होल्ड कीजिए और जिस सिटी के अंदर कॉलेज लोकेटेड है वहाँ पर जाइए, वहाँ पर आपकी जो ब्रांच होगी तो उस ब्रांच के अंदर भी आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाकर दिया जाएगा। तो आपको इस बात का ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। उसके बाद देखिए बात करें हॉस्टल का फीस, तो यहाँ पर 95,000 आपको हॉस्टल फीस है पर ईयर का। हर कैटेगरी के बच्चों को पूरा का पूरा फीस पे करना होता है यहाँ पर। वही बात करें हॉस्टल का डिपॉजिट जो कि आपको रिफंडेबल है, यानी कि रिफंड मिल जाएगा जब आप हॉस्टल को छोड़ दोगे, तो आपको यहाँ पर 50,000 जो है हॉस्टल का डिपॉजिट देना पड़ेगा। मेस चार्ज है यहाँ पर लगभग सिक्सटी थाउजेंड रुपीज़ मेस का चार्ज आपको यहाँ पर देना पड़ेगा। तो टोटल फीस की बात करें तो टू लाख फाइव थाउजेंड आपको यहाँ पर पे करना पड़ेगा। और ये जो है हर कैटेगरी के बच्चों को लगभग सेम फीस देना पड़ेगा हॉस्टल का। अगर बात करें यहाँ पर इसका डिमांड ड्राफ्ट आपको TERNA PUBLIC CHARITABLE TRUST इस नाम से आपको डिमांड ड्राफ्ट बनाना है, जो कि हॉस्टल फीस, हॉस्टल का डिपॉजिट यानी मेस चार्ज है, इसका डिमांड ड्राफ्ट आपको TERNA PUBLIC CHARITABLE TRUST इस नाम से बनाना है, इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखिए। अगर बात करें ग्रैंड टोटल कितना हो जाता है, अगर आप एनआरआई कोटा के थ्रू एडमिशन करना चाहते हो तो forty four lakh forty six thousand five hundred आपको यहाँ पर पर ईयर फीस पे करना पड़ेगा। ओपन कैटेगरी के अंदर करना चाहते हो यानी कि ओपन कैटेगरी का बच्चा है तो उसको twelve lakh forty six thousand five hundred rupees pay करना पड़ेगा। ईबीसी या ईडब्ल्यूएस कोटा के थ्रू आप अप्लाई करते हो तो आपको यहाँ पर eight lakh forty six thousand five hundred rupees pay करना पड़ेगा। वही अगर आप ओबीसी कैटेगरी के थ्रू अप्लाई करते हो, आपके पास नॉन क्रिमिनल डॉक्यूमेंट अवेलेबल है, पूरे डॉक्यूमेंट आपके ओरिजिनल है, तो आपको यहाँ पर लगभग eight lakh eighty two thousand eight hundred sixty three rupees pay करना पड़ेगा। वही अगर आप वीजे, एन टी या फिर एसबीसी कैटेगरी के थ्रू यहाँ पर अप्लाई करते हो तो आपको five lakh nineteen thousand two hundred twenty seven rupees pay करना पड़ेगा। वही अगर आप S C S T category के अंदर आते हो तो आपको यहाँ पर लगभग four lakh forty six thousand five hundred rupees जो है फीस पे करना पड़ेगा, जो कि आपको एक टाइम देना पड़ेगा। और जो आपका ट्यूशन एंड डेवलपमेंट फीस होता है ना, तो आपको हर साल पे करना होता है। तो मान लीजिए कि जो फीस आपको यहाँ पर टोटल नजर आ रहा है ना, तो ये नेक्स्ट ईयर इसमें से थोड़ा बहुत फीस जो है कम भी हो सकता है। तो आप अगर कॉलेज सेलेक्ट कर रहे हैं ना, तो एक पूरा फोर ईयर का फीस स्ट्रक्चर का एनालिसिस करिए, उसके बाद कॉलेज सेलेक्ट कीजिए, क्योंकि डिपॉजिट जो आपसे एक ही टाइम लिया जाता है और आपको रिफंड हो जाता है। तो इस बात का आप थोड़ा ध्यान रखिए और उसके बाद ही आप कॉलेज सेलेक्ट कर सकते हो। या फिर अगर आपके पास डिपॉजिट देने के लिए पैसा नहीं है तो आप सबसे कम फीस वाला, सबसे कम डिपॉजिट लेने वाला जो कॉलेज है उसे भी कॉलेज में टॉप के ऊपर रख सकते हो। वो डिपेंड करता है कि आपका बजट कितना है उसके ऊपर। देखिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ बने रहे, ताकि आने वाला फ्यूचर कोई भी अपडेट हो तो सबसे जल्दी आपको मिल जाना चाहिए।